बच्चो, portion number 2, प्रफ़च पार्ट, 3 प्लस रूट 3, इंटू, 2 प्लस रूट 2, 3 प्लस स्क्वाइर रूट 3, एक ब्रेकेट में, इंटू, 2 प्लस स्क्वाइर रूट 2, बीच में कोई साइन नहीं है, इसका मत्दा, क्या होता है, multiply, यह हम आपको पहली बता चुके हैं, अब यहाँ आपको दो ब्रेकेट को multiply करना है, ठीक है, basically, यह आप पर क्यों क्यों हो, property भी, ठीक है, multiply तो करना ही होगा, तो यहाँ पर 3 इंटू 2, प्लस, फर्ष्ट रम का फर्ष्ट रम से हुआ, अब फर्ष्ट रम का सेकंड रम से, तो 3 इंटू, रूट 2, ठीक है, प्लस क्य होया, क्योंकि यह भी प्लस है और यह भी प्लस है, तो यहाँ पर प्लस रूट 3 इंटू प्लस 2, तो प्लस इंटू प्लस इस प्लस, रूट 3 इंटू 2, ठीक है, तो 3 इंटू 2, ठीक है, तो 3 इंटू 2, 6, rational का irrational से multiply, irrational ही रहता है, यह 3 root 2 ही रहेगा, ठीक है, plus 2 into root 3, यह 2 root 3 आएगा, फिर irrational का irrational से multiply, irrational आता है, लिकिन क्योंकि यह square root है और यह भी square root है, तो इनको आपसमें multiply किया सकता है, तो square root 3 into 2, ठीक है, ऐसा कर सकते हैं, हमना आपको बता है था, nth root a into nth root b, क्या होता है, nth root a into mth root b, तो multiply हम नहीं कर सकते हैं, nth root a into mth root है, m, ठीक है, तो अगर अलग-अलग radical science है, तो उनको आपसमें multiply नहीं किया सकता है, अंदर multiply नहीं किया सकता है, कैसी किया सकता है, यह बात की बात है, ठीक है, अभी आपको ऐसे करना है, तो यह वह जाएगा 6 plus, अब देखें, यह भी different radical science के साथ है, radical science सेम है, लेकिन radical science के अंदर different value है, यहां 2 है और यहां 3 है, तो इनको भी plus नहीं किया सकता है, तो यह यहीं रहेगा 3 root 2 plus 2 root 3, और plus root 6, चीक है, यह clear है, तो यह आपको final answer है, इसके अलावा इसमें और कुछ हो नहीं सकता है, चीक है, कभी आप सुचेंगे, इसको अंदर ले जाएं, तो इसको अंदर ले जाने के लिए root 4 होगा, तो यह root 12 बाएगा, सब भी plus नहीं होगा, यह आपका final answer है गाईगा, आपो, इसके लिए, चलिए इसका second, 3 plus root 3 into 3 minus root 3, तो यह expression कहुन सा आगया है, A plus B into A minus B, चाह होता है, A square minus B square होता है, क्यों know, ठीक है, वैसा आप लिख सकते हो, we know that, exam में लिखना होता है, वैसे लिखोंगे, we know that, A plus B into A minus B is equal to A square minus B square, that by 3 plus root 3 into 3 minus root 3 is equal to 3 square minus root 3 square, ठीक है, फिर यह बात भी हो चुकी है, कि nth root A, तो थी power अगर nth हो, क्या आता है, A आता है, अंसा, ठीक है, 3 square root है, और power square है, तो क्या आएगा, 3 आएगा, it means, 3 का square तो 9 आएगा, 3 into 3, अब माइनस यह कितना आजाएगा, 3 आजाएगा, तो 9 minus 3 is 6, this is your final answer, यह question number 2 का second part था, अब question number 2 के थर्ड पार पर चलते हैं, root 5 plus root 2 का whole square, ठीक है, so we know that, यह identity भी आप जानते हैं, यह भी हम पड़ चुके है, root A plus root B का whole square आता है, A plus B plus 2 under root AB, ठीक है, physical अगर यह identity भी याद नहीं है, तो A plus B का whole square उपन कर लो, A plus B का whole square क्या आता है, A square plus B square plus 2 AB, तो बहाँ से भी आ जाएगा, यह है, दुन दरसे मैं बता देता हूँ, पहले तो इस identity को use करते हुए आप पर सक्टो, root 5 plus root 2 whole square, तो यह क्या जाएगा, 5 plus 2 plus 2 root 5 into 2, तो यह जाएगा, 5 plus 2, 7 plus 2 root 7, यह, final answer गाईज, चीक है, तो यह identity जो उपर वाली बनी VC identity से भाई है, तो यह, root 5 plus root 2, का square लिखा हुआ है, तो इसको आप root 5 का square करोगे, प्लस इसको root 2 का square करोगे, प्लस 2 into root 5, और into root 2 करोगे, तो जो identity आपने पढ़ी है, कि nth root का power n है, तो बापस क्या आता है, जो radical sign के अंदर होता है, यानि कि 5 यह आएगा, प्लस यह 2 आएगा, प्लस दो रेटिकल साइन सेन है, तो इनको आपस में मुटिप्लाइज कर सकते हैं, तो अब्स 2 into 5 into 2 आएगा, 5 plus 2 is 7, plus 2 root 10, अब यह आपस में plus नहीं हो सकता है, यह सॉरी मैंने 7 लिख दिया, 7 ने है गाई, इतना है, 10 है, ठीक ह रहेगा आपका, 7 plus, 2 root 10, और यह भी 7, ठीक है, इसको हमने इस identity, direct identity से solve कर दिया, अगर यह बाइचांस आपको याद नहीं रहती है, confusion होता है, तो इसको open कर लिए, ठीक है, अगो, देसे के लिए, चलिए, नेक्स कोशन की तरब बलते हैं, नेक्स पार की तरब बलते हैं, इ root 2, तो यह consistency है, we know that, root A plus root B, root A minus root B, क्या आता है, A minus B, ठीक है, यह, A plus B, और A minus B, is equals to A square minus B square, इसी तब यूज़ करके आंसर आजाएगा, तो इसको यूज़ करते हुए, तो सीदे आंसर क्या आएगा, root 5 minus root 2, into root 5 plus root 2, अब इसके सामने यह लिखेंगे, we know that, फिर इसको लगाएगे, तो यह आ जाएगा, 5 minus 2, क्या जाएगा, तो यह आपका यह, और अगर इसको यूज़ करने जाते हैं, तो root 5 minus root 2, इसके स्क्वायर, और इसके स्क्वायर, root 5 plus 5 आएगा, root 2 plus 2 आएगा, तो 5 minus 2, 3 आपका final आंसर आएगा, guys, I hope this is clear,